नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग बात करेंगे h2 wealth builders के बारे में, जो कि एक ऐसा smallcase है, लगातार चार पाँच छः महीने में काफ़ी अच्छा returns दिया हुआ है। देखिए, ये मेरा वॉच लिस्ट है, smallcase के साइट में वॉच लिस्ट है मेरा, मार्च 19 से लिया हुआ है। देखिए 57% returns दे चुके हैं ऑलरेडी। मार्च मतलब मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, चार महीने भी कंप्लीट नहीं हुआ है, 57-58% रेट returns है इसका। तो अभी यहाँ पे चलते हैं ऑल smallcases के साइट में, ऑल smallcase में क्लिक करता हूँ, यहाँ पे फी बेस्ड में क्लिक कर रहा हूँ, जो फिल्टर करता हूँ फी बेस्ड से, और इंक्लूड न्यू smallcases कर देंगे। यहाँ पे सॉर्ट बाई पॉपुलैरिटी नहीं करेंगे हम लोग, टाइम पीरियड बेस वन ईयर का सॉर्ट करेंगे। वन ईयर में देखिए नीचे आके थोड़ा नेक्स्ट में जाके देखिए h2 wealth builders दिया हुआ है, वन ईयर में 148.47%। h2 wealth builders के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। दो साल में इनका 80% सी ए जी आर जो है काफ़ी हाई रहता है। तो ये बेसिकली कंसनट्रेटेड smallcase होगा, तो एट टू फिफ्टीन स्टॉक्स रहेगा, जो कि इमर्जिंग सेक्टर मतलब small cap, small cap universe से स्टॉक्स पिकअप किया हुआ रहेगा। तो 80% सी ए जी आर है, मिनिमम अमाउंट दिखा रहा है अभी 48,717। तो ये स्टार्ट होता है, इनका subscription fees है 4,720 से फॉर सिक्स मंथ्स, जो कि वन ईयर का है। हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे अभी, four seven two zero, four seven two zero into two equals to एक साल का है नौ हज़ार चार सौ चालीस रुपये। तो मेरा जो फॉर्मूला रहता है कि आपका जो इन जो, जो भी प्रीमियम smallcases लेंगे आप 2% से ज़्यादा होना नहीं चाहिए आपके कॉर्पस से। तो उस हिसाब से, उस फॉर्मूला हिसाब से nine thousand four hundred divided by point zero two मतलब टू परसेंट इक्वल्स टू आपका मिनिमम अमाउंट होना चाहिए कॉर्पस का four lakh seventy two thousand. फिर ही इनका जस्टिफिकेशन होगा इनका subscription fees. तो 4 लाख इनका जो अभी मिनिमम अमाउंट इन्वेस्टेड रिकमेंडेड है, ये रिकमेंडेशन नहीं है मेरे तरफ से। मिनिमम 4,72,000 रुपीज़ अगर लगाएंगे यहाँ पर तो ही इनका जो फीस है जस्टिफिकेशन होगा। तो smallcase के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। ये लॉन्ग टर्म का नेचर का smallcase है, होराइजन है five to ten years, directly बोल दे रहा है यहाँ पर पहले लाइन पे कि शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है ये वाला, ये वाला smallcase. तो यहाँ पर वही बता रहा है कि एज वॉरेन बफे का एक, एक कोट है कि you can produce a baby in one month by getting nine women pregnant. तो मतलब बेसिकली एक शॉर्ट टर्म के लिए आपको returns अच्छा नहीं मिलेगा, अगर returns चाहिए तो लॉन्ग टर्म के लिए वेट करना पड़ेगा आपको। एट टू फाइव कंपनीज रहेगा, capital markets with strong earnings growth and high growth potential. Five to ten years के लिए concentrated portfolio of eight to fifteen stock. जो स्ट्रेटेजी है इन लोगों का वैल्यू है, वैल्यू स्ट्रेटेजी, ग्रोथ स्ट्रेटेजी और technical strategy. Equal weighted to start with and every time we remove और add a stock we rebalance it to equal weight. तो rebalancing काफी एक्टिवली मैनेज, मैनेज होता है यहाँ पर।
तो we suggest to invest a minimum three lakh rupees, more than three lakh बता रहा है कि, लेकिन मेरे फॉर्मूला के हिसाब से four lakh seventy two thousand आ रहा है। लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के लिए है और बस यही है। तो इसका बेंचमार्क है इक्विटी स्मॉल कैप मैक्स में देख रहे हैं, सौ रुपये लगाते हैं आप लोग यहाँ पर। अप्रैल ट्वेंटी टू से स्टार्ट हुआ है तो दो साल कंप्लीट हो चुका है इसका। स्मॉल कैप में लगा, स्मॉल कैप का बेंचमार्क है सौ रुपये में इक्विटी स्मॉल कैप देता सेवेंटी सिक्स परसेंट और यहीं पर ये h2 wealth builders देता टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स परसेंट, मतलब कोई कोई कंपेरिजन है ही नहीं। दो साल का देखते हैं हंड्रेड नाइनटीन परसेंट और यहाँ पर है थ्री ट्वेंटी सेवन परसेंट, मतलब हंड्रेड का छोड़ के वन हंड्रेड का छोड़ के थ्री ट्वेंटी सेवन परसेंट। एक साल में सत्तर परसेंट, यहाँ पे वन फोर्टी फोर परसेंट, छः महीने में twenty one percent, thirty nine percent, एक महीने में नौ परसेंट, पंद्रह परसेंट। आराम से हर एक सेक्टर में, हर एक पीरियड, टाइम पीरियड में अच्छे खासे से इक्विटी स्मॉल कैप को बीट कर रहा है। और इक्विटी स्मॉल कैप में सबसे ज़्यादा पैसा बनता है, सबसे ज़्यादा ग्रोथ बनता है और उसी को सबसे अच्छी तरीके से बीट करते हुए आ रहा है लगातार। स्टॉक्स का बात करूँ, ग्यारह स्टॉक्स है तो काफ़ी कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो है। और लास्ट रीबैलेंस हुआ था जुलाई में और नेक्स्ट rebalancing का डेट नहीं है क्योंकि नीड बेसिस है। रीबैलेंस का टाइमलाइन देख लेते हैं थोड़ा। तो रीबैलेंस के टाइमलाइन पे ऊपर नज़र डालते हैं तो smallcase लाइव गया था अप्रैल 2022 को, तो दो साल में 24, 25, 26, 27, तो 27 rebalancing हुआ है। और ऐसा नहीं है कि पर एवरी rebalancing में 10-15 स्टॉक चेंज हो रहा है, बस एक या दो स्टॉक ही चेंज कर रहा है, तो इनका जो rebalancing charges है वो भी मिनिमम रहने वाला है। तो और इसका मार्केट डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं, मिड, मिड कैप में नाइन परसेंट अभी फिलहाल और स्मॉल कैप में नाइन्टी परसेंट। तो ये काफ़ी रिस्की smallcase होने वाला है और रिस्क के साथ हम लोग जानते हैं कि रिवार्ड भी काफ़ी अच्छा आएगा। फिनेंशियल रेशियोज की तरफ नज़र डालते हैं, ट्वेंटी फाइव है जो कि इक्विटी स्मॉल कैप बेंचमार्क की तुलना में काफ़ी बेहतरीन है, ठीक है। और पीबी रेशियो भी लगभग थोड़ा ज़्यादा है, सेम ही है। तो यहाँ पे थोड़ा मैनेजर्स के बारे में पढ़ लेते हैं। ये, ये manager है H two investment managers है। manager का नाम है हितेश तुलसी भाई चौहान। तो इनका ट्वेंटी इयर्स के ज़्यादा इनका एक्सपीरियंस है मार्केट में और ये ऑलरेडी एसोसिएशन है आईसीआई के साथ, जहाँ पे ये लेक्चर देते थे इक्विटी मार्केट्स के बारे में। तो ये ऑलरेडी तीन smallcase मैनेज करते हैं। देखिए H two multi cap strategy और h2 wealth builders दोनों पॉपुलर स्मॉल केसेस है। ये, ये एक मल्टी कैप smallcase है, काफ़ी अच्छा सी ए जी आर इसका भी आ रहा है सेवेंटी फोर परसेंट। और हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं h2 wealth builders जो एट्टी परसेंट का सी ए जी आर है। तो अभी नीचे चलते हैं दूसरे टैब में। यहाँ पे हम लोग का मेन है व्यू कॉस्ट एंड returns. यहाँ पे जो इन लोगों का एट्टी परसेंट दिखा रहा है, ये एट्टी परसेंट एक्चुअल returns नहीं है। यहाँ से हम लोग का इनका subscription fees और जो rebalancing charges है वो नहीं निकालना पड़ेगा। तो subscription fees तो डायरेक्टली हो गया वन ईयर में चलता है, यहाँ पर मैक्स है, डायरेक्टली हो गया नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी। और अगर मैं दस लाख का इन्वेस्ट, एक लाख का investment करता हूँ यहाँ पर, एक लाख में टू थाउजेंड का rebalancing charges जा रहा है, जो कि काफ़ी नॉमिनल है। तो आप आप लोग अगर एक लाख रुपए इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो ग्यारह हज़ार, साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दे, देना पड़ेगा आप लोगों को rebalancing प्लस subscription fees मिला के, तो टोटल आपका बन जाएगा वन, जो returns है one lakh twenty eight thousand returns बन जाएगा और कॉर्पस का अमाउंट हो जाएगा टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ये है आपका एक्चुअल returns एक साल में वन हंड्रेड फोर्टीन परसेंट, जो कि पहले यहाँ पे टू इयर्स का एट्टी परसेंट था, तो वन ईयर में इनका वन हंड्रेड फोर्टीन परसेंट आ रहा है। यहीं पर मैं अगर जै, जैसे बोला कि करीबन four lakh seventy two thousand investing करना है यहाँ पर जस्टिफाई करने के लिए इनका subscription fees, ये डाल के देखता हूँ मैं, तो लोड हो रहा है। देखिए फोर लाख सेवेंटी टू के बाद नाइन थाउजेंड, ये तो फ्लैट फीस है इनका नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी एक साल में, और फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड और एक्स्ट्रा सिक्स थाउजेंड इनका और rebalancing charges में लग जाएगा। तो टोटल एक्स्ट्रा लगता है nine thousand, fourteen thousand, fifteen thousand के करीब इनका एक्स्ट्रा पैसा लगेगा rebalancing प्लस सब्सक्रिप्शन मिला के। तो वन थर्टी वन परसेंट देखिए इनका returns आ रहा है एक साल में। फोर लाख एट्टी सेवन का कॉर्पस आपका बन जाएगा ग्यारह लाख तैंतीस हजार। तो काफ़ी एक अच्छा एक प्रोस्पेक्ट रहता है, क्योंकि हम लोग जब देखते हैं एक smallcase को, हिस्टोरिकल returns ना देख के जो रिसेंट returns है वो देखना, देख, देख, देखना ज़रूरी होता है। तो एक महीने के लिए देखिए आराम से अच्छी तरीके से बीट कर, कर रहा है, जहाँ हालांकि मार्केट काफ़ी वोलेटिलिटी चल में चल रहा है अभी। सिक्स मंथ्स में देखिए नीचे आया था जबकि इलेक्शन का दिन था। इलेक्शन कब था यार, यहाँ, यहाँ पे जून में था, आ, यहाँ पे इलेक्शन के टाइम था, इलेक्शन में नीचे आया था, लेकिन इक्विटी स्मॉल कैप से ज़्यादा नीचे नहीं आया, फिर भी रिकवर कर लिया है। तो ये काफ़ी अच्छा एक प्रोस्पेक्ट्स है जिन लोगों के लिए जो रिस्क लेना चाहते हैं, अपने पोर्टफोलियो में एक concentration, concentrated portfolio of small caps रखना चाहते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए है। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस smallcase का वीडियोस मैं review करता हूँ एवरी वीक, और ख़ुद भी मैं smallcase में ऑलरेडी लगा चुका हूँ पैसा, और डेली वीडियोस भी आएगा smallcase का फ्रॉम नेक्स्ट मंथ। तो जानने के लिए बने रहिए चैनल के साथ, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। Thank you so much for watching, have a very good day.